प्रश्न नंबर 26 से लेकर के प्रश्नों का सोल्यूशन कराया जाएगा। इसके पिछले वाले वीडियो में हम लोग कवर किए थे 25 तक, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर जो है आपका 26 और प्रश्न नंबर 26 को जरा अच्छे से समझिएगा, क्योंकि जिस तरह से प्रश्न नंबर 26 होगा वही प्रोसेस 27 का भी चलेगा, तो आप स्टेप बाय स्टेप समझते चलिए। पहला सवाल आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, यानी कि सवाल है आपका x का स्क्वायर माइनस वन बाटा में आपका है x का पावर फोर प्लस है x का स्क्वायर प्लस क्या है वन डॉट क्या है dx, ठीक है। ये कंडीशन आपकी होती है तो आप टाइप भी पढ़े होंगे, टाइप आप पढ़े होंगे, और टाइप मैं बता देता हूँ कि टाइप ये जो है कौन सा है, किस टाइप में हम आपको बताए थे कि आपको कैसे करना है, ठीक है। तो देखो ये टाइप जो है आपका छः है, टाइप जो है छः, टाइप हमने आपको छः पढ़ाया हुआ है, और टाइप छः में हम आपको बताए थे कि एक्स स्क्वायर यदि स्क्वायर के फॉर्म में यदि होता है या पावर फोर के फॉर्म में होता है, यानी ऊपर ये स्क्वायर रहेगा, तो आप क्या करोगे, अंश और हर में जो है कि भाग दोगे। अंश और हर में क्या किया जाता है, भाग। तो यदि टाइप छः को आप नहीं पढ़े हो ना, तो पहले टाइप छः जितने भी टाइप हैं सभी टाइप को यदि आप पढ़े होंगे तो आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। तो यहाँ पर देखो हो जाएगा एक्स, इसमें भाग देंगे, देखो एक्स स्क्वायर से भाग देते हैं भाई, अंश और हर में एक्स स्क्वायर से भाग, तो इसमें आप एक्स स्क्वायर से भाग दोगे तो मैं लिख करके समझा देता हूँ आपको, क्योंकि आगे वाले प्रश्न में यानी कि सत्ताईस नंबर क्वेश्चन में मैं इस तरह से लिखने वाला नहीं हूँ, ठीक है। डायरेक्ट हम कटा कर रखेंगे तो x का पावर फोर बटा में x का स्क्वायर प्लस x का स्क्वायर बटा में x का स्क्वायर प्लस वन बटा में क्या हो जाएगा x का स्क्वायर, ठीक है। अब देखो इससे ये कटा, ऊपर चार गो है नीचे दो गो है, तो एक्स स्क्वायर बचा, इससे ये गो ये कट गया, बच गया क्या, देखो ये बच गया वन माइनस वन अपान जो है एक्स का स्क्वायर बटा में देखो ये आपका हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस ये आपका हो जाएगा वन प्लस वन बटा में एक्स का क्या स्क्वायर डॉट डी एक्स, ठीक है। यहाँ पे अब देखो, अब देखो ध्यान से समझना है इसको, यहाँ पर करना क्या है ध्यान देना, वन माइनस जो है वन अपान एक्स का स्क्वायर है बटा में, इसको हम लोग सूत्र में ले जाना है। क्या करना है भाई, सूत्र में ले जाना है। सूत्र में ले जाने के लिए यहाँ पर जो है यदि हम लोग दो जोड़ दें और दो क्या करें घटा दें, दो यदि जोड़ दें हम या दो क्या करें घटा दें, या दूसरा तरीका क्या है देखो यहाँ पर यदि हम सजा करके इसको लिखें, कि इसको सजा कर, इसको सजा कर मैं लिख दूं, यानी कि इस तरह से लिख दूं वन अपान एक्स का स्क्वायर प्लस क्या लिख दूं वन लिख सकता हूं। अगर मैं यहाँ पर ऐसे कर दूं एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा में एक्स का स्क्वायर, अब देखो नीचे को जो है सूत्र बनाना है ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे, ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे इसलिए बनाएंगे क्योंकि ऊपर जो है one minus one upon x square है, तो नीचे आपका एक कोष्टक में होना चाहिए a minus A plus B के होल स्क्वायर का सूत्र। तो वन को हम लोग लिख सकते हैं प्लस टू और माइनस कितना वन, यानी कि इसमें से जो है इसमें से जो है यदि आप दो जोड़ते हो, दो घटाते हो तो आसानी से ये आपका आ जाएगा। दूसरा तरीका क्या है, इस तरह से यदि आप नहीं करना चाहते तो देखो ये वन है, तो अब इसको सूत्र में बनाने के लिए, इसको जो है सूत्र में बनाने के लिए, और सूत्र ये किसमें बनाना भैया, प्लस वाले में बनाना है। क्यों? क्योंकि ऊपर माइनस में ये है तो प्लस में नीचे बनाओगे तो टी मानोगे तो आसानी से ऊपर वाला कट जाएगा। ये चीजें याद रखना। अगर ये ऊपर प्लस में रहता तो नीचे आप करते माइनस में सूत्र बनाते हैं, तो ऊपर जो है माइनस में है तो नीचे प्लस वाला सूत्र बनाने के लिए इसमें दो जोड़ोगे, दो क्या करोगे, घटाओगे, और प्लस वन पहले से मौजूद है डॉट डी एक्स। समाकलन हो जाएगा, देखो वन माइनस हो जाएगा वन अपान एक्स का स्क्वायर बाटा में। स्टार्टिंग से यदि मैं तीन पद लेता हूँ ना, तो ये जो पद है आपका सूत्र बनेगा एक्स प्लस वन बटा में एक्स और पावर क्या हो जाएगा दो। इसको फिर सॉल्व करेंगे तो आपका ये आ जाएगा टू। टू क्यों लिखा हूँ, टू में देखो x square plus x into one बटा में एक्स करोगे तो आसानी से कट जाएगा, टू हो जाएगा, तो ये आपका सूत्र में हो जाएगा। इसको सॉल्व करोगे ना ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे, तो आपका ये तुरंत आ जाएगा। अब ये आपका हो जाएगा माइनस कितना, वन। तो यही चीज हम ऊपर लिखे थे, तो आपको मैं विस्तार से यहाँ पे समझा दिया हूँ। अब देखो माना यदि मैं इसको टी मानूं तो ऊपर वाला सेम आपका पूरा मान आएगा, तो यहाँ पर हम लोग डायरेक्ट करते हैं, देखो वन माइनस आपका हो जाएगा वन अपान एक्स का स्क्वायर बाटा में, इसको हम लोगों ने माना हुआ है टी और पावर है तो पावर दो लगेगा। अब देखो यहाँ पर माइनस है तो माइनस लगा दो, ये घात दो बना है तो वन का भी घात कितना लगा सकते हैं, दो इंटू। अब यहाँ पर dx की बात की जाए तो dx के जगह पर आपका आएगा एक बटा में आ जाएगा, यही टोटल मान आता है वन अपान एक्स का स्क्वायर और डॉट क्या dt। अब ज्यादा बच्चों को यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहा होगा कि कहाँ से आया हुआ है। देखो इसको हम लोग मानेंगे टी, तो रफ कार्य में करोगे x प्लस वन बटा में x is equal to मानेंगे टी, अवकलन करेंगे x का अवकलन एक हो जाता है, वन अपान एक्स करोगे तो माइनस वन अपान हो जाता है एक्स स्क्वायर अवकलन, इसका करो डी टी अपान क्या हो जाएगा डी एक्स, है ना। इसको चेंजिंग तो डी एक्स बराबर हो जाएगा एक बटा में one plus one upon x का स्क्वायर डॉट क्या हो जाएगा डी टी। वही चीजें मैं जो है देखो डी एक्स की जगह पर, देखो डी एक्स की जगह पर हमने यही चीजें रखा हुआ है, सॉरी माइनस है ना यहाँ पे, dx के जगह पर हमने यही चीजें रखा हुआ है, तो हम यहाँ पर ये स्टेप काट दिए थे कि कैसे आपको करना था। पीछे वाले सवाल में भी ये सब बताया जा चुका है, इसलिए मैं यहाँ पर इसको भी समझा दे रहा हूँ, क्योंकि 22 नंबर में भी, सॉरी सत्ताईस नंबर में भी सेम आपको ऐसे ही करना है, थोड़ा सा भी डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। डिफिकल्ट आपका सवाल नहीं है, बिल्कुल ही आसान है, इस तरह से आपको कर लेना है। अब देखो इससे ये क्या हुआ, कट गया, कट गया कि नहीं कट गया, तो आपको सर हाँ जरूर कट गया। अब देखो समाकलन हो जाएगा वन अपान, ये बच गया टी का स्क्वायर माइनस हो जाएगा वन का स्क्वायर, होगा कि नहीं होगा, तो आप लोग कहोगे सर जरूर हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर हम लोग सूत्र अप्लाई करेंगे। क्या करेंगे? सूत्र अप्लाई करेंगे। सूत्र क्या होता है? ध्यान देना, वन अपान होता है टू ए, यानी टू और ए का वैल्यू वन है तो वन हो जाएगा। इसके बाद होता है लॉग, ठीक, कोष्टक में एक बार होता है टी माइनस वन, टोटल मान एक बार माइनस में हो जाता है और नीचे हो जाता है टोटल मान एक बार किसमें, प्लस में, और प्लस क्या हो जाता है सी। ये चीजें देखो, फार्मूला आप पढ़े होंगे, फार्मूला आपके बुक में भी दिया होगा, यानी कि फार्मूला ये आपका बुक में दिया होगा। यहाँ से हो जाएगा वन अपान टू और लॉग, मैं रखता हूँ टी का वैल्यू, टी किसको माने थे भाई, इसको माने थे, तो आप रख दो x plus one upon x और माइनस वन बाटा में x plus one upon x और प्लस क्या हो जाएगा वन और प्लस क्या है सी। अब यहाँ पर देखो ये आपका हो जाएगा यहाँ से वन अपान टू लाग हो जाएगा, देखो एक्स से इसमें गुणा करोगे एक्स स्क्वायर प्लस ये आपका हो जाएगा वन माइनस एक्स से इसमें करोगे तो माइनस एक्स बाटा में आपका हो जाएगा एक्स, पूरे का बटा ले लो भाई, वही चीज़ है यहाँ पे, एक्स से करोगे तो एक्स स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा वन और यहाँ पर हो जाएगा प्लस एक्स बटा में एक्स, ठीक। अब देखो एक्स एक्स कटा प्लस क्या लगा दो सी। देखो यही प्रोसेस सत्ताईस नंबर में आपको सेम करना है, सेम ऐसे जो है सत्ताईस नंबर में आपको कर लेना है, सजा दो, माइनस एक्स प्लस वन बाद में रख दो, ये हो जाएगा x square plus x plus क्या हो जाएगा वन प्लस क्या हो जाएगा सी। ये फाइनल इतना आपका आ चुका है, है ना। इस तरह से आपको स्टेप बाय स्टेप करना था, इस तरह से आपको स्टेप बाय स्टेप करना था, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बता दिया हूँ कैसे करना था। ये जो है फाइनल आंसर आ चुका है, ठीक है। ये चीजें रही प्रश्न नंबर 26 का, और हम आपको लेकर चलते हैं प्रश्न नंबर 27 की तरफ। तो इसका आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यदि फिर भी नहीं समझ में आया तो पुनः रिवाइज करके देखिए, इसमें आधा भी यदि समझ में आया होगा तो 27 नंबर में आपको फाइनल समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं आपको 27 नंबर के।